अधान मंत्री मारणिये नरेंद्र भाई मुगती जी अपने मनोभाव प्रकट करेंगे। स्यावर राम चंद्र की जये। स्यावर राम चंद्र की जये। स्रद्धे मंच, सभी संत, एवं रशीगन, यहां उपस्तित और विश्व के कौने कौने में, हम सब सखाज जुड़े हुए सभी राम भक्त, आप सब को प्रणाम, आप सब को राम राम। आज हमारे राम आ गए है। सद्यों की प्रतिछा के बाद हमारे राम आ गए है। सद्यों का अभूत्पुर्व धैरिय, अंगिनत बलिदान, त्याग और तपश्या के बाद हमारे प्रभु राम आ गए है। इस सुबगड़ी की आप सभी को समस्त देशवाशियों को बहुत बहुत बढ़ाई। मैं अभी गर्ब गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ। कितना कुछ कहने को है। लेकिन कंठ अवरुद है। मेरा शरीर अभी भी स्पंदित है। चित अभी भी उस पल में लीन है। हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे। हमारे राम लला अब इस दिव्य मंदीर में रहेंगे। मेरा पक्का विश्वास है। अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुहूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी। ये ख्षान अलोकिक है। ये पल पवित्रतम है। ये माहोल ये वातावरन ये उर्जा ये घड़ी। प्रबूस्री राम का हम सब पर अशिरवाद है। 22 जनवरी 2024 का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है। 22 जनवरी 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं। ये एक नए काल चक्र का उद्गम है। राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पूरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था। निर्मान कार्य देख देश वास्यों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था। आज हमें सद्यों के उस धैर्य की धरोहर मिली है। आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है। गुलामी की मानशिक्ता को तोड़कर उठ खड़ा हो राष्ट। अतीत के हर दौंस से होंसला लेता हुआ राष्ट। ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है। आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे। और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं। इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं। आज दिन दिशाएं दिग दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है। यह समय सामान्य समय नहीं है। यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाय से अंकित हो रही अमीट स्मृति रेखाएं। साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है। वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते है। इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूँ। मैं माता जान की लक्षपन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूँ। मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ। मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूँ। कि जिनके आशिरवात से यह महान कार्य पूरा हुआ है। वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियां भी इस समय हमारे आस पास उपस्तित है। मैं इन से भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतग्यता पूर्वक नमन करता हूँ। मैं आज प्रभूस्री राम से छमय आचना भी करता हूँ। हमारे पुर्शार्थ, हमारे त्याग, तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक ये कार्य कर नहीं पाए है। आज वो कमी पूरी हुई है। मुझे विश्वास है प्रभूराम आज हमें अवश्य शमा करेंगे। मेरे प्यारे देश्वासियों, त्रेता में राम आगमन पर उज्य संत तुल्चिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्थे पुरबासी। झालती है। भ्रभूर्श थालती है व्रेता थांगे